खबर सुल्दान पूर जैसिंग फूर से है जांस्थाने कोत्वाली शेत्र के सिम्री बाजार में स्थित बड़ोधा उत्तर प्रदीश क्रामेट बैंक की साखा में पैंक के अंदर काइस काउंटर पर लाइन में पैसा जमा करने खड़े एक राहक के हां सिलोटेरों ने 20,000 र पूत्र राजपती पांडे जैसिंग फूर तहसिल में जमीन के पत पर कार रहे थे से अंदर पांडे बुद्वार को अफ्रान करीब 12 बज़कर शक्राइस मिनट पर अपना पैसा सिम्री बाजार में स्थित बड़ोधा उत्तर प्रदीश क्रामेट पैंक की साखा सिम्री मह पूत्पुर में अपने खाते में जमा करने के लिए लाइन में हाथ में 20,000 कैस लेकर काउंटर पर खड़ी थे इसे बीच उनका कोई पर चिता गया तो उससे वहाब बात करने लगे इसे बीच बैंक के अंदर पहले से ही खात लगा कर बैठी लुदेरों ने उनके हाथ पर छपटा मारकर रुपए च्छिंक कर बैंक के बाहर की तरफ भाग निकला बैंक के बाहर रोट पर उसका दूसरा साथी जो बैएक चालू करके पहले से ही बैठा था उसके साथ बैएक पर बैठ कर फरार होने में सफल रहा वह इससे आप धर पांड़े भाग रहे उचके को पकरने के लिए दोड लगाई कि तो सफल नहीं हो सके घटना की समय बैंक में कोई भी सुरक्षा कर्मी या गार्ट मौजूद नहीं था अगर बैंक की गेट पर कोई सुरक्षा कर्मी या गार्ट होता तो साइद या घटना नहोती घटना से बैंक वा बाजार में हाड़ कम मस्किया गटना की सूचना पर पहुँची इस्थाने इसेंप्री बाजार पुलिस चोगी की पुलिस बैक पहुचकर पीडित तौर बैंक करमचारों से पुष तास करने में जोट गए। पुलिस बैंक के सीची टीवी फुटेस खंगाल कर सीची टीवी फुटेस के साक्ष जुटा कर लुटेरों की सनाक्ट में जुट गई पीडित स्यामदर पांडे ने घटना की तहरी इस्थाने पुलिस चोकी समरी बाजार में लेकर कारवाई की मांगी है इस समर्द में समरी जोकी इंजास अनिल सक्सिना से बात की गई तो उन्होंने बताया कि CCTV फोटेस के अधार पर पिरित की तहरीर पर पुलिस चानवीन में जुटी हुई है तो आप आप यहां कोई पत्पे हैं कि मतलब आपको किसी पत्पे भी हैं जलिदार हैं अच्छा कितने बजे की घटना है यह बारवज के 17 मट की घटना है तो आपने पैसा आपके हाथ से छीना है जिए तो आपने आवाज नहीं किया हुए हमारे बज़ वाज वाल ती नहीं पर क्देर की घटना है तो आपने कुछ अप्लिकेशन होगार चोकित दिये हैं हाँ चोगी के सोनमर आई और चोगी का दे लिए चोगी अप्लिकेशन दीए आप अच्छ अच्छ ठीक